एक के अंदर दूसरा वर्ग टू स्क्वायर। यह चिन्ह हमें यह बताता है कि हमारे चार्जर में जो वायर हैं, वह डबल इंसुलेटेड हैं, जिससे आपको किसी भी तरह का शॉक नहीं लगेगा। घर का चिन्ह, होम साइन, यह चिन्ह हमें बताता है कि आप अपने चार्जर को घर में आ रहे 220 वोल्ट के करंट पर लगा सकते हैं। जहाँ 220 वोल्ट से अधिक करंट आता है, वहाँ इस चार्जर का उपयोग करना खतरनाक साबित हो सकता है। कूड़ेदान का चिन्ह, डस्टबिन सिंबल। यदि इस चित्र को ध्यान से देखें तो इसमें कूड़ेदान पर क्रॉस का निशान बना है। इसका अर्थ यह है कि जब भी हमारा चार्जर खराब हो जाता है तो इसे कूड़ेदान में नहीं फेंकना है, बल्कि इसे अपने मोबाइल के सर्विस सेंटर पर रिसाइकलिंग के लिए भेज देना चाहिए। इस चिन्ह का अर्थ यह है कि हमारा चार्जर स्टैंडर्ड टेस्टिंग से गुजरा है और इस टेस्टिंग के बाद ही यह मार्केट में उपलब्ध हुआ है। वी सिंबल, यह वी नहीं बल्कि रोमन लिपि का पाँच है। यह चिन्ह मोबाइल चार्जर की पावर सप्लाई एफिशिएंसी को बताता है। S N T T two five two part one, यह भारतीय मानक ब्यूरो बी I S द्वारा IT उपकरणों के एडाप्टर को प्रमाणित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। I E C six O nine five zero one ये बताता है कि इस इक्विपमेंट की रेटेड वोल्ट्स 600 से ज्यादा नहीं है और इसको ऑपरेट करने के लिए किसी विशेष ऑपरेटर की जरूरत नहीं है। ये मानक निर्माताओं से ऐसे रिक्वायरमेंट्स की डिमांड करता है जो शॉक लगने या आग लगने जैसी स्थिति को कम करता हो।